हेलो दोस्तों, welcome to our YouTube channel data tuition. दोस्तों आज हम लोग क्लास 9 का चैप्टर नंबर 13 से exercise 13.1 का क्वेश्चन नंबर 5 को डिस्कस करने वाले हैं। हमारा क्वेश्चन है, a cubical box has each edge 10 centimetre and another cuboidal box is 12.5 centimetre long, 10 centimetre wide and 8 centimetre high. दोस्तों बोला गया है कि हमारे पास एक क्यूबिकल बॉक्स है जिसका हर साइड 10 सेंटीमीटर है, ठीक है, और दूसरी ओर एक क्यूबॉइडल बॉक्स है जिसका लेंथ है हम लोगों का 12.5 सेंटीमीटर, ब्रेथ है हमारा 10 सेंटीमीटर और हाइट है हमारा 8 सेंटीमीटर, ठीक है। तो उसके बाद देखिए इसी क्वेश्चन में दो पार्ट्स को डिवाइड किया है। पहला पार्ट है हमारा which box has the greater lateral surface area and by how much. पूछा गया है कि क्यूबॉइकल बॉक्स और क्यूबॉइडल बॉक्स दोनों को अगर कंपेयर करेंगे, दोनों का लेटरल सरफेस एरिया को निकालेंगे तो किसका लेटरल सरफेस एरिया बड़ा होगा यानी ज़्यादा होगा और कितने से ज़्यादा होगा। तो दोस्तों lateral surface area of cubical box का फॉर्मूला क्या होता है, तो फोर ए स्क्वायर है ना, फोर एज इट इज़ रहेगा दोस्तों। ए हम लोग का क्या है, साइड को डिनोट करता है, तो ए की जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, 10, क्योंकि क्यूबिकल बॉक्स का देखिए साइड क्या है, 10 सेंटीमीटर है ना ईच, तो 4 और ये 10 का स्क्वायर क्या होगा दोस्तों, 100, ओके, और 4 इंटू हंड्रेड फोर हंड्रेड यूनिट था सेंटीमीटर में, और हम लोग क्या निकाल रहे हैं, तो एरिया निकाल रहे हैं, लेटरल सरफेस एरिया, इसलिए यहाँ पे पावर हम लोग का स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। तो lateral surface area of cubical box क्या होगा, तो 400 सेंटीमीटर। तो चलिए अब lateral surface area of cuboidal box निकालते हैं। तो इसका फॉर्मूला होता है two H length plus breadth, है ना दोस्तों। तो 2 एज इट इज रह जाएगा, हाइट की जगह हम लोग क्या लिखेंगे, 8, लेंथ हमारा दोस्तों क्या है 12.5 सेंटीमीटर और ब्रेथ हमारा क्या है दोस्तों, तो 10 सेंटीमीटर है ना। एट टू ज़ा क्या होता है दोस्तों, 16, इंटू कर लिए यहीं पे, और 12.5 प्लस 10 कितना होता है दोस्तों, तो 22.5 है ना। तो दोस्तों 16 इंटू टू टू पॉइंट फाइव हम लोग का आया है। अब चलिए इसे हम लोग मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो ये हमारा होता है 360 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हम लोग का lateral surface area of cubical box आया है 400 सेंटीमीटर स्क्वायर और दूसरी ओर हम लोग का lateral surface area of cuboidal box आया है 360 सेंटीमीटर स्क्वायर। अगर हम इन दोनों को डिफ्रेंशिएट करें तो हम लोग को पता चलता है 40 सेंटीमीटर स्क्वायर वो क्यूबिकल बॉक्स ज़्यादा है lateral surface area of cuboidal box से।
तो हम लोग कह सकते हैं कि cubical box has a greater lateral surface area and by 40 centimetre square. तो दोस्तों हमने फर्स्ट पार्ट देख लिया। अब देखिए सेकंड पार्ट में पूछा जा रहा है which box has the smaller total surface area and by how much. तो देखिए हम लोग को टोटल सरफेस एरिया निकालना है और पता करना है कि इन दोनों में से किसका टोटल सरफेस एरिया कम होगा। तो पहले हम लोग total surface area of cubical box निकालते हैं। तो उसका फॉर्मूला होता है सिक्स ए स्क्वायर, है ना। तो सिक्स एज इट इज़ रह जाएगा और ए की जगह क्या लिखेंगे दोस्तों, टेन और पावर स्क्वायर। तो सिक्स इंटू टेन का स्क्वायर होता है हंड्रेड, तो ये इंटू करने से हो जाएगा सिक्स हंड्रेड और हमारा यूनिट था सेंटीमीटर और हम निकाल रहे टोटल सरफेस एरिया, इसलिए पावर स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, अब उसी तरह total surface area of cuboidal box निकालते हैं तो इसका फॉर्मूला होता है two length into breadth plus breadth into height plus height into length. तो दोस्तों टू एज इट इज़ रह जाएगा, लेंथ की जगह हम लोग लिखेंगे twelve point five centimetre into breadth है हमारा टेन सेंटीमीटर प्लस फिर से ब्रेथ टेन सेंटीमीटर, हाइट हमारा एट सेंटीमीटर प्लस हाइट हमारा एट सेंटीमीटर इंटू twelve point five centimetre. चलिए इसे सॉल्व करते हैं। तो टू यहाँ पे रह जाएगा, ट्वेल्व पॉइंट फाइव इंटू टेन करने से हमारा आता है one twenty five plus ten into eight करने से हमारा आता है एट्टी प्लस एट इंटू ट्वेल्व पॉइंट फाइव करने से हमारा आता है वन हंड्रेड। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे तो स्पेस कम है तो हम लोग यहाँ पे एक लाइन बना लेते हैं, ठीक है, और यहाँ कर लेते हैं इसे। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, two as it is into का साइन और one twenty five plus eighty five plus eighty plus hundred को अगर हम लोग ऐड करते हैं तो ये क्या होगा, one hundred twenty five plus eighty, two hundred five plus one hundred, three hundred five होगा, है ना। और थ्री हंड्रेड फाइव इंटू टू कितना होगा, तो सिक्स हंड्रेड टेन सेंटीमीटर स्क्वायर। तो दोस्तों इससे हम लोग कंपेयर कर सकते हैं सिक्स हंड्रेड को और सिक्स हंड्रेड टेन को कि सिक्स हंड्रेड टेन बड़ा है और छोटा कौन है, सिक्स हंड्रेड। तो it means the cubical box has the smallest total surface area by ten centimetre square.
तो दोस्तों इसी के साथ हमारा वीडियो कंप्लीट होता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो PLEASE वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आप इसी तरह अपने मैथ के डाउट्स को क्लियर कर पाएँ और सिलेबस बहुत ईजिली कंप्लीट कर पाएँ। आप हमसे सोशल मीडिया में भी जुड़ जाइए। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, फिर मिलेंगे आपसे अगले नेक्स्ट नई वीडियो में। तब तक के लिए स्टे ट्यून, स्टडी हार्ड। जय हिंद, VANDE MATRAM।